नमस्कार प्यारे बच्चों, आज मैं आपके सामने हूँ आपका कक्षा दस का तीसरा अध्याय मुद्रा एवं साख लेकर। मुद्रा का मतलब आप जानते होंगे, मनी, पैसा, ठीक है। जैसे हमारी मुद्रा है रुपया और साख होता है ऋण। जब हम किसी से अपनी आवश्यकता की पूर्ति करने के लिए किसी दूसरे व्यक्ति से या किसी दूसरी संस्था से जब उधार पर पैसे लेते हैं तो वो साख कहलाता है। आज हम इस चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे, जिससे आपको पता चलेगा कि ऋण जो है वो कहाँ से लेना सेफ होता है, बैंक्स हमारे लिए क्या काम करते हैं, जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो क्या काम करता है। तो इस पूरे चैप्टर में हम ये सारी चीज़ें समझने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने देखा होगा कि जो पैसे हैं वो कहाँ से हैं, कहाँ आते हैं, पैसे कहाँ होते हैं। पैसा रखने वाला व्यक्ति आसानी से किसी भी व्यक्ति के लिए इसका आदान प्रदान कर सकता है और प्रत्येक व्यक्ति पैसे में ही भुगतान करना पसंद करता है या फिर उस चीज़ के लिए पैसे का आदान प्रदान करना ज़्यादा पसंद करता है जिसकी उसे आवश्यकता होती है। यानी कि हमारे पास यदि पैसा है तो हम अपनी आवश्यकता की कोई भी वस्तु या अपनी इच्छा की कोई भी वस्तु आसानी से खरीद सकते हैं। लेकिन क्या कभी आपने सोचा कि पुराने समय में जब मुद्रा नहीं होती थी, पैसे नहीं होते थे, तो लोग कैसे अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते थे? उससे पहले हम जान लेते हैं कि ये जो मुद्रा बार-बार जो हम शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं, इसका शाब्दिक अर्थ क्या है, मुद्रा का मतलब क्या है, हम किसे मुद्रा कहते हैं। मुद्रा या धन या पैसा एक ऐसी चीज़ है जो लेन देन में विनिमय के माध्यम के रूप में कार्य कर सकता है और यह आवश्यकताओं के दोहरे संयोग को समाप्त करता है। अब आप जानना चाहेंगे कि आवश्यकताओं का दोहरा संयोग क्या हो सकता है। अब हम अपनी पुरानी बात पर आते हैं, जहाँ से हमने शुरू किया था कि पुराने समय में जब मुद्रा नहीं थी तो लोग कैसे अपनी आवश्यकताओं को पूरा करते थे, उन्हें जिस वस्तु की आवश्यकता होती वो उसे कैसे खरीदते थे या कैसे प्राप्त करते थे। यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। एक मोची है जो जूते बनाता है और एक किसान है जो अनाज उपजाता है।
अब मोची को अनाज चाहिए और किसान को जूते चाहिए। किसान के जूते टूट गए तो उसे जूते चाहिए और जो मोची है उसे अपने घर की आवश्यकता की पूर्ति के लिए अनाज की आवश्यकता है। अब क्या इतने बड़े समाज में या एक गाँव में ऐसा किसान ढूंढना जिसके साइज के जूते मोची ने बना दिए हों मिलना संभव है? मोची के जूते इस किसान को आ जाएँ, ऐसा नंबर फिट बैठ जाए, क्या ये संभावना है? तो इससे बहुत बड़ी मुश्किल होती है कि किसान को एक ऐसे व्यक्ति को ढूंढना पड़ेगा, एक ऐसे मोची को ढूंढना पड़ेगा जिसके बनाए हुए जूते की जोड़ी किसान को बिल्कुल फिट बैठे, ताकि किसान उसको अनाज देकर उसके बदले में जूते खरीद सके। और मोची को एक ऐसे किसान को ढूंढना पड़ेगा जो अपने अनाज को बेचना चाहता है और जिसके पैर में मोची के बनाए हुए जूते बिल्कुल फिट बैठें। यही हमारा आवश्यकताओं का दोहरा संयोग है। इसमें दोनों पक्षों को, यानी किसान और मोची, दोनों को ही एक दूसरे की चीज़ों को खरीदने या बेचने में सहमति होना ज़रूरी है। हो सकता है मोची को, मोची जो जूते बना रहा है वो किसान के पैर में ही ना आए, और यदि मान लीजिए जिस किसान के पैर में जूते आ जाएं वो अपना अनाज ही ना बेचना चाहता हो। या ऐसा ही हम एक दूसरी तरह किसान के पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझ सकते हैं कि किसान जो है वो एक ऐसे मोची को ढूंढता है जिसके जूते फिट बैठते हैं, लेकिन उस मोची को अनाज की ज़रूरत नहीं है। तो इसे कहते हैं आवश्यकताओं का दोहरा संयोग। और ये संयोग मुद्रा के आने के बाद से ये जो दोहरे आवश्यकताओं की संयोग की समस्या थी ये ख़त्म हो गई। ये जो वस्तु के बदले वस्तु, यानी जूते के बदले अनाज या अनाज के बदले जूते, ये जो वस्तु के बदले वस्तु लेना या खरीदना वस्तु विनिमय प्रणाली कहलाता है। यहाँ मैंने आपको दो तीन क्वेश्चन बता चुकी हूँ मैं अभी तक। मुद्रा किसे कहते हैं, आवश्यकताओं का दोहरा संयोग से आप क्या समझते हैं, और तीसरा मैंने अब भी आपको बताया कि वस्तु विनिमय प्रणाली क्या होती है। एक ऐसी प्रणाली जिसमें वस्तु के बदले वस्तु खरीदी या बेची जाती है।
तो चलिए, ये मैंने अभी आपको बताया, जब वस्तुओं को सामानों के लिए सीधे आदान प्रदान किया जाता है और पैसे का कोई उपयोग उसमें नहीं होता तो उसे वस्तु विनिमय प्रणाली कहा जाता है। आप इसके नोट्स बना सकते हैं या स्क्रीनशॉट लेकर के भी रख सकते हैं ताकि आपको पढ़ने में आसानी हो जाए। उसके बाद ये कुछ आपकी बुक से ही मैंने एग्जाम्पल्स उठाए हैं। ये पैसे की बहुत पुरानी फॉर्म है। पहले ज़माने में पैसे बिल्कुल नहीं होते थे, फिर धीरे धीरे मुद्राओं का आविष्कार होने लगा। जो शासक हैं वो अपनी अपनी मुद्राएँ बनाने लगे और कभी पत्थर की, फिर तांबे, कांसे, सोना, चांदी, विभिन्न धातुओं से इनका निर्माण होने लगा। तो ये पैसे की सारे पुराने फॉर्म हैं और ये पैसे के आधुनिक फॉर्म हैं जो आजकल हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे हमारे पास कागज़ के नोट हैं, सिक्के हैं, चेक है, डेबिट कार्ड होते हैं, क्रेडिट कार्ड है, यूपीआई है, नेट बैंकिंग है। ये पैसे के आधुनिक फॉर्म हैं, यानी ये मुद्रा के आधुनिक रूप हैं जो आजकल आप इस्तेमाल करते हो। और इस कोरोना जैसी पैनाडेमिक सिचुएशन में सबसे लोग आजकल इस चीज़ को नेट बैंकिंग की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव हुए हैं। अब जो मुद्रा है, मुद्रा को विनिमय के माध्यम के रूप में क्यों स्वीकार किया जाता है? हम उसे वस्तुओं को खरीदने या बेचने के रूप में क्यों सहमति प्रदान करते हैं? सबसे पहले जो देश की सरकार है वो मुद्रा के प्राधिकरण के कारण उत्तर सुविधा विनिमय के माध्यम के रूप में स्वीकार की जाती है। यानी कि जो देश की सरकार होती है वो मुद्रा को मान्यता प्रदान करती है, जिसके कारण हम मुद्रा को विनिमय के रूप में स्वीकार करते हैं। और भारत में मुद्रा को स्वीकार करने का काम भारतीय रिजर्व बैंक यानी RBI, reserve bank of India करता है। अब जो लोग हैं बैंकों के साथ जमा करें, यानी कि लोगों को अपनी जो दैनिक आवश्यकताएँ होती हैं उनको पूरा करने के लिए थोड़े ही पैसे की आवश्यकता होती है। अब वो बाकी पैसे का क्या करें? वो अपने नाम से बैंक खाता खोलकर बैंकों के पास पैसे जमा करा देते हैं और बैंक अपनी जमा राशि स्वीकार करते हैं और उनकी जो जमा राशि है उसके ऊपर वो ब्याज दर का भुगतान भी करते हैं।
देखिए प्यारे बच्चों, आपको अपने दिन प्रतिदिन की आवश्यकताओं को पूरे करने के लिए थोड़े ही धन की आवश्यकता होती है, बाकी धन आप अपने घर में रख सकती हैं। लेकिन आजकल जो चोरियाँ हैं या सुरक्षा के अभाव में हम ऐसा करते नहीं हैं, तो हम उसे कहाँ रख सकते हैं? हम उसे बैंकों के पास रख सकते हैं। अब बैंकों के पास क्यों रखें हम? एक्चुअली बैंकों के पास जमा कराने से हमें डबल फ़ायदा होता है। यदि मान लीजिए आपने अपने घर में सौ रुपये ला के रखे और आपने उसको चार महीने तक अपने पास ही रखा या एक साल तक अपने पास ही रखा, तो वो सौ के सौ ही रहेंगे। ऐसा तो नहीं है कि वो आपकी अलमारी में रखे रखे या आपके पर्स में रखे रखे वो बढ़ जाएँगे, ऐसी कोई संभावना नहीं है, ऐसा कोई जादू नहीं होता है। लेकिन बैंकों में आप कह सकते हो कि ऐसा कोई जादू होता है। जो लोग हैं वो अपने धन को बैंकों में जमा कराते हैं। सबसे पहली चीज़, बैंक आपके धन को सुरक्षा प्रदान करता है। हमें पहला फ़ायदा हुआ कि हमारे धन के लिए हमें सुरक्षा मिली। दूसरा, जो बैंक होते हैं वो ब्याज देते हैं हमें। मान लीजिए हम सिंपल सा एक उदाहरण ले लेते हैं। आपने सौ रुपये बैंक में जमा कराए और जो बैंक है वो आपको एक महीने बाद ब्याज की दर के रूप में पाँच रुपये, यानी सौ रुपये पर वो पाँच रुपये आपको दर के रूप में देगा। तो एक महीने के बाद जब आप अपना पैसा वापस लेने जाएँगे तो बैंक आपको सौ रुपये आपके प्लस पाँच रुपये ब्याज की, यानी एक सौ पाँच रुपये देगा। तो आपको पाँच रुपये का फ़ायदा हुआ। ऐसे ही सोचिए आप एक साल में आप उससे ज़्यादा धन जमा करा कर आते हैं तो आपका धन बैंक में रखने पर आपको दो फ़ायदे हुए। पहली, आपको सुरक्षा मिली, दूसरा वो उसके अंदर वृद्धि हो गई। बैंक ब्याज की दर के रूप में आपको ब्याज उपलब्ध कराता है, जिससे आपका धन जो है वो बढ़ जाता है। तो आपको बैंक में धन रखने के दो फायदे हुए, इसलिए हम बैंकों पर ट्रस्ट करते हैं। अब ऐसा नहीं है कि आपने अपना धन जो है वो बैंक में जमा करा दिया तो जब आपको आवश्यकता होगी तो बैंक आपको देने से मना कर देगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। आपको अपने धन की जब भी आवश्यकता हो आप अपना धन उनसे मांग सकते हैं, जिसे हम मांग जमा कहते हैं। लोगों के पास ऐसा प्रावधान है कि वे आवश्यकता पड़ने पर अपना पैसा वापस मांग सकते हैं।
मांग जमा क्या होती है? लोगों को जब आवश्यकता हो तब पैसे निकालने का अधिकार है। चूँकि बैंक खातों में जमा धनराशि मांग पर निकाली जाती है, अतः इन जमाओं को मांग जमा कहा जाता है। मांग यानी कि आपने अपने पैसे की मांग रखी कि मुझे इतना पैसा, मुझे मेरा इतना पैसा वापस चाहिए, और वो किसका जमा पैसा है? आपका ही जमा पैसा है। तो मांग और जमा यानी जमा धन की मांग करना, आप इस तरह से इसको समझ सकते हो, याद रख सकते हो। ऐसी कोई डिफ़िकल्ट टर्म नहीं है कि आपको याद नहीं होगी, ठीक है। उसे हम कहते हैं मांग जमा। ये चेक है। अब आप चेक बहुत सारे बच्चों ने देखा होगा, उनके पेरेंट्स के पास होता है। अब चेक हम कैसे भरते हैं? ये बैंकों की कोडिंग टाइम टाइमिंग्स होती हैं, ये उनके कोड होते हैं। यहाँ पर आप डेट लिखेंगे, यहाँ पर आप किसको, आप किसके नाम पर आपने चेक देना है वो लिखेंगे। उसके बाद आप यहाँ शब्दों में और फिर यहाँ अंकों में पैसे लिखेंगे कि कितने पैसे का चेक आप किसी को दे रहे हो। ये आपको दिख रहा होगा अकाउंट पे, यानी कि यदि आपको किसी के खाते में पैसे डालने हैं, वो चेक किसी के खाते में जमा कराना है, तो आपको कॉर्नर पे, बैंक चेक के कॉर्नर पे ये ऐसे लिखना होगा, ए सी यानी अकाउंट और पे मतलब उसमें पे कर देना, बैंक में के खाते में जमा कर देना। और यदि आपको किसी का, किसी को चेक देकर कैश निकलवाना है बैंक से, तब आप अकाउंट पे नहीं लिखेंगे। ये जो आप देख रहे हो ये आपका खाता नंबर भरा जाता है, यहाँ पर आपका खुद का खाता नंबर भरा जाता है और ये नीचे बैंक का नाम होता है। तो इसे हम कहते हैं चेक। तो चेक से भी हम एक अपने पैसों का भुगतान कर सकते हैं। हमें किसी को पैसे देने हैं या हमें किसी से पैसे लेने हैं तो हम चेक के माध्यम से भी मुद्रा का आदान प्रदान कर सकते हैं। इसके बाद ब्याज दरें आती हैं। ब्याज दर क्या होती है? अलग-अलग बैंक देखिए, जितने भी बैंक हैं वो सभी एक तरह से कह सकते हो कि बच्चे हैं, और उन सब पर निगरानी रखने के लिए एक बैंक है भारत का, भारतीय रिजर्व बैंक, यानी कि आप कह सकते हो कि वो उनके पापा हैं। तो जितने भी जिस दर पर, जिस ब्याज की दर पर बैंक रिजर्व बैंक से पैसा उधार लेते हैं, हम उसे कहते हैं बैंक दर।
अब ये दो, ये कई तरह की होती हैं, लेकिन आपको दो ही याद रखनी है, रेपो रेट और reverse repo rate. Repo rate RBI जिस दर पर बैंकों के खिलाफ अल्पकालिक धनराशि उधार देता है, ठीक है, ये आरबीआई की दर होती है जब वो किसी बैंक को थोड़े समय के लिए धनराशि उधार देता है। और रिवर्स रेपो रेट होती है जिस दर पर एक बैंक आरबीआई के साथ अतिरिक्त धनराशि लेता है, ठीक है। तो ये दो दरें हो गई हैं, रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट। बैंक दर वो होती है जिससे कोई भी बैंक आरबीआई से जब पैसे उधार लेता है। अब हमने पढ़ा कि हम जब भी हमें आवश्यकता होती है हम अपना जमा पैसा निकाल सकते हैं, लेकिन कई बार सोचिए कि जब आपके पास पैसा नहीं है तो आपको अपने किसी रिश्तेदार से, बैंक से या किसी साहूकार से आपको पैसे उधार लेने पड़ते हैं, जिसे हम साख या ऋण कहते हैं या क्रेडिट कहते हैं। अब ये जो ऋण होता है ये फ़ायदा भी कर सकता है और कभी-कभी नुकसान भी कर सकता है। अब फ़ायदा कैसे करेगा, हम दोनों सिचुएशंस को एक दोनों को अलग-अलग उदाहरण की सहायता से समझेंगे। जो ऋण होता है वो फ़ायदा कैसे करता है, हम स्लीम का एग्जाम्पल पढ़ते हैं जो कि एक जूता बनाता है। उसे एक ऑर्डर मिलता है कि उसे एक महीने में तीन हज़ार जोड़े जूते बनाने हैं। अब वो अकेला सारे जूते नहीं बना सकता, उसके पास पैसा भी इतना नहीं है, या आप कह सकते हो चमड़ा, कच्चा माल जो भी वो यूज़ करता है वो उसके पास नहीं है। तो समय पर उसका ऑर्डर पूरा हो तो वो चिपकाने या सिलाई लगाने के लिए कुछ श्रमिकों को काम पर रख लेता है। अब वो उसे ऋण की आवश्यकता है कच्चा माल खरीदने के लिए, तो वो दो स्रोतों से ऋण लेता है। पहला, जो इसने ऑर्डर दिया है, वो कहता है कि वो कुछ पैसे उसे पहले दे दे, एडवांस मनी, और कुछ पैसे, आधे पैसे जब ऑर्डर पूरा हो जाएगा तब वो दे देगा। और फिर वो चमड़ा बनाने वाले के पास जाता है तो उस चमड़े वाले को कहता है कि एक हज़ार जूतों के लिए उसे भुगतान की ज़रूरत है, तो वो चमड़ा उसे एडवांस में दे दे, जैसे ही उसका ऑर्डर पूरा होगा वो उसके चमड़े के पूरे पैसे उसको ऑर्डर के ख़त्म होते ही लौटा देगा।
तो सलीम को आधे पैसे एडवांस में मिलते हैं और वो चमड़ा भी उधार पर ले लेता है। उसके बाद अपना ऑर्डर समय पर पूरा करके वो जो पैसा उसको बचता है, आधे पैसे जो उसको मिलते हैं, उसमें वो अपने श्रमिकों का को पेमेंट करता है, उनको सैलरी देता है और उसके साथ साथ चमड़े वाले का भी सारा पैसा लौटा देता है। इसके साथ साथ उसको फ़ायदा भी होता है। दूसरा एग्जाम्पल हम लेते हैं स्वप्ना का, जो कि एक छोटी किसान है और गाँव में तीन एकड़ की उसकी ज़मीन है जिस पर वो मूंगफली उगाती है। अब वो उधार लेती है ज़मींदार से, जो मनी लैंडर होते हैं वो उनसे जाकर के लोन लेती हैं। और जब फसल बिल्कुल पकने को तैयार होती है तो कीटों का हमला हो जाता है और उसकी फसल जो है वो पूरी ख़राब हो जाती है और वो अपना ऋण समय पर नहीं चुका पाती है। अब जब अगला साल आता है तो उसे दोबारा से लोन की ज़रूरत होती है, दोबारा से पैसों की ज़रूरत होती है और इस बार भी उसकी फसल उतनी अच्छी नहीं होती जितनी कि उसको अपेक्षा थी। इस बार भी फसल जो है सामान्य ही होती है और उसको उस कमाई से इतना पैसा उसको नहीं हुआ कि वो अपना इस साल का और पुराने साल का सारा जो ब्याज है, सारा जो ऋण है वो चुका पाए। अब उसको तीसरी बार फिर से फसल के लिए ऋण की आवश्यकता है तो एक बार का ऋण नहीं चुका पाती है, फिर अगली बार ले लेती है, फिर उससे अगली बार ले लेती है। इस तरह से धीरे धीरे वो कर्ज के जाल में फंस जाती है और उसके पास इतना ज़्यादा कर्ज बकाया हो जाता है कि एक समय ऐसा आता है कि उसे अपनी ज़मीन का एक छोटा सा हिस्सा बेचकर उस कर्ज को चुकाना पड़ता है। तो आपने दोनों उदाहरणों को समझा कि कर्ज जो है वो संपत्ति के रूप में भी हो सकता है और ऋण जाल के रूप में भी हो सकता है। सलीम के लिए ऋण संपत्ति के रूप में काम कर रहा था, स्वप्ना के लिए ऋण कर्ज जाल का काम कर रहा था। अब आते हैं रिजर्व बैंक का। हम बार बार पढ़ रहे थे रिजर्व बैंक होता है, रिजर्व बैंक होता है, तो ये क्या काम करते हैं। रिजर्व बैंक भारत का प्रमुख बैंक होता है, यही मुद्रा जारी करने का काम करता है। बैंकों और जितने भी स्वयं सहायता समूह होते हैं उनकी कार्यों पर नज़र भी रखता है, उनकी निगरानी करता है। किन शर्तों पर और किस ब्याज दर पर बैंक जो हैं वो काम करेंगे ये भी आरबीआई ही तय करता है। उसके लिए वो समय समय पर निर्देश देता रहता है।
भारत की मौद्रिक नीतियों के बारे में भी वो प्रतिक्रिया देता है और बैंकों के कैश रिजर्व का भी एक हिस्सा वो अपने पास पकड़ कर रखता है। यानी कि एक उसने एक लिमिटेशंस लगा रखी हैं कि बैंकों के पास उतना कैश होना चाहिए, यदि एक जितना सीमा रिजर्व बैंक ने तय की है, यदि उस सीमा तक बैंक के पास कैश नहीं है तो बैंक, रिजर्व बैंक उस बैंक को दिवालिया घोषित कर देता है और उसे बंद कर देता है। तो रिजर्व बैंक मुद्रा जारी करने का काम, बैंकों पर निगरानी रखने का काम, किन शर्तों पर ब्याज दिया जाएगा इसके लिए समय समय पर निर्देश जारी करने का काम, मौद्रिक नीतियों की समीक्षा करने का काम और बैंकों के कैश रिजर्व पर भी निगरानी रखने का काम करता है। अब यहाँ पर हमने एक शब्द पढ़ा था स्वयं सहायता समूह, लेकिन उस पर आने से पहले हम जानते हैं कि जब हम ऋण लेते हैं तो उनकी क्या-क्या शर्तें होनी चाहिए। सबसे पहले ऋण जब हम लेने जाते हैं तो ब्याज की दर क्या लगेगी, हम ऋण आधार क्या देंगे, कितने डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होगी और हमें जब हम ऋण वापस करेंगे तो उसका क्या मेथड होगा। जब ये चारों शर्तें पूरे हो जाएंगी तभी हमें लोन मिलता है, तभी हमें बैंक से लोन मिलता है। अब ये ऋणाधार कह सकते हो आप या समर्थक ऋणाधार कह सकते हो, इसका क्या मतलब है? एक्चुअली में जो समर्थक ऋणाधार होता है वह संपत्ति होती है जो उधारकर्ता के पास होती है। यदि मान लीजिए जैसे आपको लोन लेना है तो आपकी भूमि, आपका मकान, गहने या फिर कोई पशु जो आप गारंटी के तौर पर बैंक में बताओगे कि यदि ऋण वापस मैं नहीं कर सका समय पर तो आप मेरी इस संपत्ति को बेच करके अपने ऋण को पूरा कर सकते हैं। तो समर्थक ऋणाधार वो संपत्ति होती है जो उधारकर्ता के पास होती है और गारंटी के तौर पर वो ऋणदाता को देता है। समय पर ऋण न चुका पाने के पर ऋणदाता उसे जब्त भी कर सकता है। ऋण भी आप दो सोर्सेज से ले सकते हो, दो तरीके होते हैं, औपचारिक और अनौपचारिक। औपचारिक में बैंक्स आते हैं, सहकारी समितियां आती हैं और अनौपचारिक में छोटे-छोटे जो ज़मींदार होते हैं, व्यापारी हैं, दोस्त हैं, आपके रिश्तेदार हैं, ये सब अनौपचारिक सोर्सेज में आते हैं। जो औपचारिक सोर्स होते हैं उनकी ब्याज की दर बहुत कम होती है, अनौपचारिक क्षेत्र जो होते हैं उनकी ब्याज की दर अधिक होती है।
औपचारिक क्षेत्र में आपको जमानत यानी कि जो ऋणाधार है वो देना ज़रूरी है, लेकिन अनौपचारिक में ऋणाधार की कोई आवश्यकता नहीं होती है। इन औपचारिक क्षेत्रों पर निगरानी रखने के लिए कि कहीं ये अपने कर्जदाताओं को जो कर्ज ले रहा है उनका शोषण तो नहीं कर रहे हैं, इसके लिए आरबीआई इनके ऊपर नज़र रखता है। लेकिन अनौपचारिक क्षेत्रों पर नज़र रखने के लिए कोई संगठन नहीं होता। इसमें बहुत सारी औपचारिकताएँ होती हैं। अभी हमने पढ़ी कि यदि आप चार शर्तें पूरी कर रही हैं तभी आपको ऋण मिलेगा। यहाँ पर ऐसा कोई भी औपचारिकता नहीं होती, आप सीधा जाएँगे और पैसे ले सकते हैं। अब आप यहाँ से आइडिया लगा सकते हैं कि आपको औपचारिक क्षेत्र से ऋण लेना महँगा पड़ता है या अनौपचारिक क्षेत्र से। हाँ, यहाँ पर डॉक्यूमेंटेशन की बहुत प्रॉब्लम होती है, आपके सारे कागजात पूरे होने चाहिए तभी आपको ऋण मिलेगा। लेकिन अनौपचारिक क्षेत्रों की तुलना में ये बहुत कम ब्याज दर पर आपको पैसे देते हैं। इसीलिए लोग ज़मींदारों, दोस्तों, रिश्तेदारों की बजाय बैंकों पर ज़्यादा विश्वास करते हैं। अब आती है स्वयं सहायता समूह की बात। स्वयं सहायता समूह जो हैं ये ग्रामीण क्षेत्रों में पाए जाते हैं। आमतौर पर पंद्रह से बीस सदस्य इसका पार्ट होते हैं और प्रति सदस्य जो है, हर सदस्य बचत के रूप में पच्चीस रुपये से लेकर के सौ रुपये या फिर उससे अधिक कितने भी पैसे वो अपनी ज़रूरत के अनुसार या अपनी क्षमता के अनुसार जमा करा सकता है। और ये अपने सदस्यों को छोटे-छोटे ऋण भी देते हैं जिससे उनकी आर्थिक मदद हो जाती है। अब स्वयं सहायता समूह काम क्या करते हैं? ये ग्रामीण गरीबों को संगठित करने का काम करते हैं, विशेष रूप से महिलाओं को। ये सदस्यों से बचत का लाभ उठाते हैं। इन्हें अपने सदस्यों को ऋण देने के लिए किसी भी संपार्श्विक यानी कि समर्थक ऋणाधार की आवश्यकता नहीं होती है। इनकी ब्याज दर बहुत ही उचित होती है। ये विभिन्न सामाजिक मुद्दों पर चर्चा करने के लिए मंच भी प्रोवाइड कराते हैं। स्वयं सहायता समूह पंद्रह से बीस व्यक्तियों का सदस्य सदस्यों का समूह होता है। पच्चीस रुपये से शुरू करके सौ रुपये या उससे ज़्यादा क्षमता के अनुसार इसमें बचत के रूप में जमा करा सकते हैं। अपने सदस्यों को आवश्यकता होने पर ऋण भी देते हैं। गरीब ग्रामीण विशेषकर महिलाओं को संगठित करने का काम करते हैं। अपने सदस्यों को बचत का लाभ भी देते हैं। बिना ऋण आधार के ऋण प्रदान करते हैं। उचित ब्याज दर पर ऋण देते हैं और विभिन्न सामाजिक मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक मंच भी प्रोवाइड कराते हैं।
तो ये था आपका आज का चैप्टर और इसी अध्याय में से आपकी इस बार की दो वर्कशीट आ रही हैं इस हफ्ते में, एक आज की और एक जो सैटरडे को आती है। दोनों वर्कशीट इसी में से निकली हुई हैं। तो यदि आप इस अध्याय को पूरा पढ़ समझ पाएंगे, पढ़ पाएंगे तो आपके लिए वर्कशीट का आंसर देना बहुत ही आसान हो जाएगा। यदि आपको मेरे चैनल पर समझाए गए अध्याय अच्छे लगते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके पास में ही बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, जिससे मैं कई कोई भी नई वीडियो डालूंगी तो उसका लिंक आपको पहले से ही मिल जाएगा और आप अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर पाएंगे। Stay safe, stay healthy, stay home.